ये सरकार जब 2014 में बनी तब से हम इसके कोई ऐसे रास्ते खोज रहे थे। कुछ आशा थी कि स्थानीय जो सरकारें हैं वो भी कुछ जिम्मेवारी उठाएगी, लेकिन सारे प्रयास, सारे प्रयोग कहीं न कहीं उलझते रहे। आखिरकार ये तय किया कि कोई करे या न करे, हम इसे किए बिना रह नहीं सकते। कोई जिम्मेवारी उठाए न उठाए, हम गैर जिम्मेवार नहीं बन सकते हैं। सरकार में से जितने भी अफसर देने पड़ेंगे देंगे, सर्वे करने के लिए जितने लोगों को लगाना पड़ेगा लगाएंगे। भारत सरकार पूरी जिम्मेवारी के साथ इस काम को पूर्ण करेगी। हमने पूरे क्षेत्र के लिए नीति बनाई। उस नीति बनाने से पहले भी आपके सभी सांसदों के साथ विस्तार से चर्चा की, उसकी हर बारीकी की चर्चा की। आपके सांसदों को वहां स्थान पे जाकर के सर्वे करने के लिए कहा, जाके देख के आओ भाई, जो बताया जाता है वैसा है या नहीं है। आपके जो एमएलए हैं उनको लगाया, जो आपके भूतपूर्व एमएलए हैं उनको लगाया, कुछ कॉरपोरेटरों को जोड़ा। एक प्रकार से सरकारी व्यवस्था के सिवाय भी Bharatiya Janata Party के सभी जिम्मेवार इस नीति बनाने में बहुत सक्रिय रहे, नीचे से जानकारी लेकर के आते रहे। लेकिन एक मंत्र मैं सबको बताता था कि नीति वो बनेगी जिसका आत्मा यही होगा, sabka sath sabka vikas सबका विश्वास। उस आत्मा को केंद्र में रख के ही नीति बनेगी। ऐसा नहीं होगा कि इस धर्म के लोग हैं तो उनको तो फायदा मिलेगा, उस धर्म वालों को नहीं मिलेगा। ये बीजेपी को वोट मिलते हैं उस कॉलोनी में तो लाभ मिलेगा, बीजेपी को कभी वोट नहीं मिलता वहां नहीं मिलेगा, ये नहीं चलेगा। और मुझे खुशी है कि मेरी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी, एमपीज ने, एमएलए ने, कॉरपोरेटर ने और सरकारी अधिकारियों ने भी मेरे इस मंत्र को रत्ती भर भी खरोच नहीं आने दी है। घोर भाजपा की घोर विरोधी कोई कॉलोनी होगी, पिछले सत्तर साल में हमको एक वोट नहीं मिला होगा, लेकिन इस नीति के अंतर्गत वे अगर हकदार है उसको उसका हक दिया जाएगा। और वो हिंदू है, सिख है, ईसाई है, बौद्ध है, ऐसे कोई भेदभाव को इस नीति को लागू करने में कहीं पर भी स्थान नहीं होगा। सबका साथ सबका विकास का मतलब यही है। और इसलिए यानी कोई ऐसा भी होगा कि इस नीति का विरोध करने के लिए कल जुलूस निकालेगा, तो भी अगर वो हकदार होगा तो उसको फायदा मिलेगा, क्योंकि ये पूरी दिल्ली का भाग्य बदलना है ये, और दिल्ली का भाग्य बदले बिना हिंदुस्तान का भाग्य नहीं बदलता है।